तो इस वीडियो पर क्लिक करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बट अगर मैं आपको एक एब्सोल्यूट आंसर दूं तो इसका आंसर है नहीं, नहीं बन सकते। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि यूट्यूब पर ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ हैं जो आपको pro editor बहुत जल्दी बना रही हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि एक एक्चुअली में pro editor होता क्या है और एक pro editor बनने के लिए आपको कितना वक्त लगेगा, कि आपको कितनी चीज़ें आ गई हैं आप तब pro editor कहलाओगे। तो मैं इस वीडियो में आपका ये कंफ्यूजन ज़रूर दूर करूंगा। फेज वन में होता है लर्नर एडिटर, और यहाँ पर जितने भी 70 टू 80% एडिटर्स आते हैं वो एक्सीडेंटल एडिटर होते हैं। मतलब वो पैशन नहीं होता है एडिटर बनना, बस वो आ गए होते हैं कहीं सुन के या फिर कहीं देख के या फिर एक आध कोई वीडियो एडिट करते हैं तो उन्हें मजा आने लगता है। तो मतलब ऐसे पैदा नहीं हुए होते हैं सोच के कि एडिटर बनना है। बट फेज वन है हमारा लर्नर वाला फेज, और इसमें आप एक भी धेला नहीं कमाओगे, मतलब एक रुपया नहीं कमाओगे। यहाँ पर आप सॉफ्टवेयर भी सीख रहे होगे और आपको सॉफ्टवेयर आता ही नहीं होगा, मतलब स्टार्ट ही किया है आपने और आप एक दो वीडियो ऐसी मोबाइल पर एडिट कर रहे हो या फिर कंप्यूटर पर भी सीख रहे हो। तो हमारा फेज वन का टाइमिंग है वो दो से तीन महीने एंड मैक्सिमम छह महीने तक हो सकता है। मतलब आप तीन चार महीने तक सीखते रहोगे। मतलब pro editor तो अभी बात की बात है, लेकिन सॉफ्टवेयर को समझने में, सीखने में, उसके जो कंट्रोल्स हैं उनको थोड़ा थोड़ा समझने में आपको दो तीन महीने तो लग ही जाएंगे। देखो फेज टू में आप बात करते हैं असिस्टेंट एडिटर की। देखो जो असिस्टेंट एडिटर होता है उसको सॉफ्टवेयर के सारे बेसिक्स पता होते हैं, मतलब वो पूरे सॉफ्टवेयर को बहुत अच्छे से समझता है, मतलब वो पूरे सॉफ्टवेयर को सीख गया होता है, उसको एबीसीडी अब सॉफ्टवेयर की पता है और उसने दस से ज्यादा प्रोजेक्ट पर काम भी कर लिया होगा। और यहाँ पर आप थोड़े बहुत पैसे कमाने लगते हो, या फिर कुछ असिस्टेंट एडिटर्स बहुत अच्छा भी कमाते हैं, लेकिन हम बहुत लो ग्रेड लेकर चल रहे हैं कि हाँ वो ठीक ठाक कमा लेते हैं असिस्टेंट एडिटर्स। और यहाँ पर जो असिस्टेंट एडिटर्स होते हैं उनको बेसिक स्टोरी टेलिंग की नॉलेज होती है। तो यहाँ पर जो टाइम ड्यूरेशन है वो है वन प्लस ईयर, मतलब एक साल से ज्यादा लगेगा आपको असिस्टेंट एडिटर बनने में। ये मैं मिनिमम टाइम बता रहा हूँ, ये कोई डेफिनेट टाइम नहीं है जितने भी मैं टाइम का यहाँ पर जिक्र करूंगा, इससे ज्यादा भी लग सकता है, इससे कम भी लग सकता है, लेकिन एक अप्रॉक्स टाइम तो इतना ही लगना चाहिए। अब आता है हमारा फेज थ्री। अब आप बन गए हो लीड एडिटर, मतलब अब एक आपका अच्छा लेवल आ गया, बट यहाँ पर उसको स्टोरी टेलिंग की कंप्लीट नॉलेज हो जाती है। इसके अलावा उसको अदर कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स की भी बेसिक नॉलेज होती है, जैसे कि ऑडियो एडिटिंग, म्यूजिक एडिटिंग और ग्रेडिंग। और यहाँ पर एक लीड एडिटर को बेसिक नॉलेज भी होती है एक एडिटिंग टीम को लीड कैसे करते हो। और यहाँ पर जो आपकी कमाई होती है वो अच्छी होती है, मतलब आप एक अच्छी लाइफ उससे सस्टेन कर सकते हो, मतलब अच्छा पैसा मिलता है एक लीड एडिटर को। अगर मैं लीड एडिटर बनने की आपको ड्यूरेशन बताऊं तो थ्री प्लस ईयर्स या फिर फोर प्लस ईयर्स, वो भी तभी जब आप एक इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, मतलब एक प्रोफेशनल वर्ल्ड में काम कर रहे हो। एक प्रोफेशनल वर्ल्ड से मेरा मतलब है कि जो फिल्म्स बनती हैं, ओटीटी पर जो वेब सीरीज आ रही हैं, वहां पर आप जा रहे थे, काम कर रहे थे, या फिर अगर आप वर्क फ्रॉम होम भी कर रहे थे, एक फ्रीलांस Video editor भी हो, तब भी आपने एक अच्छे अच्छे ब्रांड्स के लिए अच्छा अच्छा काम करके एक अच्छा एक्सपीरियंस गेन कर लिया, एक रेप्यूटेड नाम है आपके Portfolio में, तभी आप लीड एडिटर कहलाओगे जब आपको अच्छा एक्सपीरियंस होगा। अब आता है हमारा फेज फोर, मास्टर एडिटर। ये है भैया pro editor. अब इसको सारी नॉलेज होगी, प्रॉपर इसको स्टोरी टेलिंग की नॉलेज होगी, कंटेम्प्रेरी स्किल्स भी इसकी बिल्कुल एडवांस होंगी, हाई लेवल होंगी, और इसको एडिटिंग भी बहुत अच्छे से आती होगी, इसने बहुत ज्यादा काम किया होगा, और इसका जो पे स्केल होगा वो भी कमाल धमाल होगा, मतलब बहुत अच्छे पैसे छाप रहा होगा ये जो मास्टर एडिटर होगा। अब बात करते हैं हमारी जो इस वीडियो का पूरा कंक्लूजन था कि इसको कितना टाइम लगेगा? तो देखो अभी जो फ़ेज़ थ्री में उसको चार साल से ज़्यादा लग रहे थे लीड एडिटर बनने के लिए। अब आप देखो मास्टर एडिटर को कितने लगेंगे, कमेंट करो। कुछ एडिटर मैंने ऐसे भी देखे हैं जिनको 10 साल हो गए तब उनको pro editor या फिर मास्टर एडिटर कहा जा रहा है। और देखो जो pro editor है ये फिल्म्स, प्रोफेशनल फिल्म्स एडिट कर चुका होगा या फिर एक ही नीश में बहुत सालों से काम कर रहा होगा, documentary editing, fiction editing, commercial editing या फिर जो एड्स वगैरह आती हैं। मैं ये कंफ्यूजन लोगों की दूर करना चाहता था कि pro editor क्या होता है, उसको कितनी स्किल्स की नॉलेज होती है और उसको कितना टाइम लगता है और वो कितने पैसे कमाता है। तो I hope आपकी ये कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। एंड बस इस वीडियो में इतना ही। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe and Aman out.